यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ वहां थी लेकिन बदमाशों को पकड़ नहीं पाई बाली ने कहा कि कानून में धिलाई बढ़ती जा रही है जिस कारण सडक हाथ से भी बढ़ रहे हैं और वहीं उन्होंने ये भी बताया कि कुछ लोग HRTC के करमचारियों के साथ मारपीट कर रहे हैं जिसमें प्राइवेट बस ऑपरेटर भी शामिल हैं वहीं उन्होंने सीम पर निशाना साते हुए कहा कि मुखे मंत्री जैराम ठाकुर को अधिकारी गुम रहा कर उन स्थानों पर पठिकाय लगवा रहे हैं जो पहले से ही काम पूरे हो चुके हैं और उन्होंने ये भी कहा कि 12 लाख युवा बेर सरकार कोड से प्रेसर में काम कर रही है क्या सरकार चलेगी क्या सरकार लोगों के हित के लिए होती है कोमन मैन के हित के लिए होती है हम लोगों ने कराया कम किया था कम कराय की बसे चलाई थी प्राइबेट अपरेटर हाई कोट में गए जीते थे हम लोग सप्रीम कोट में ग और होता देश के कोने में तो शायद इतना आम जंता को परवावित जाहट नहीं करता जितना यह देव भूमी में होने के कारण जो हमारी रेपूटेशन है दपीसपूर स्टेट लोग शांती के लिए देश-विदेश से हमारी स्टेट में आते हैं और आज ऐसे हलात बन रहे हैं जिससे की जो हमारी सबसे बड़ी संस्ता है लीगल सप्रीम कोट उसने भी संग्यान लिया है हुआ है